है अग्याज वालीकूम डीवी टीवी दिस्पोर्ज शो के साथ में हूं मारिया राजपूत आज के शो में हम क्रिकिट की बिल्कुल भी बात नहीं करेंगे जिब बिल्कुल आज हम क्रिकिट की नहीं बलकिश की बात करने जा रहें स्कॉश एक ऐसा खेल जिसके दुनिया पर पाकिस्ताने कहीं दहाईयों तक राज किया स्कॉश की दुनिया का एक चमकता सेतारा हमारे साथ स्टूडियों में मौझूद हैं उनका आपके साथ तारुफ भी कराएंगे और उनसे करेंगे मज़े मज़े की बात हमारे साथ करने वाले आजकर हमारा जो शूव है वह बिल्कुल स्कॉश स्पेशलिस्ते स्कॉश की दुनिया का चमकता सेतारा मुझूद है उनको मैं अपनी तरफ से अगर मैं बात करूँ तो मैं कहते हूं कि ही जैंपियन हमारे साथ अगर मैं उनका तारुफ करवाने बैट जो इतनी की लंबी फैरिस्ते के प्रोग्राम का जो टाइम है वो निकल जाएगा मैं बिल्कुल शौटली आपको बताती हूं कि हमारे साथ मौजूद है फरहान महबूब स्कॉश कैसे खेले लग पड़े बेसिकली यह क्यूंकि मेरी फैमली गेम भी थी स्कॉश और स्कॉश में मेरे मरे फैमली उनकल खेलते हैं जिसमें मेबूला खान थे मेरे वालध कहलते हैं महबूब खान अटलस खान जान्शेर खान जो मेरे मामू न को नहीं झाक हलते हैं जब उनका नानिटीन किकल मेप घचला च्रॉण हर दिन उसको टीवी में देखते देखते क्योंकि जाहरी बात है वो एक टीवी में आते हैं ट्रॉफी पकड़के फिर उपर से मेरी फैमली गेम भी थी क्योंकि मेरे वालिद भी मुझे बाद काफी इंस्ट्रेस करते थे कि आप स्कॉष खेल लो क्योंकि मैं स्कॉष लवर त तो सुरी नो साल का था तो मैंने पी-फ अकेडमी जॉइन कर ले थी पाकिसान एरफोर्स के एकेडमी थी फिर्स्ट एकेडमी थी जिससे काफी अच्छे प्लेइर्स जो है वहां से निकले थे और इंटरनेशनल इवेंट्स पे उनने काफी अच्छी परफॉर्मिस भी दी तो आई वस्ट जुनियर प्लेइर के मैं था एक सफीर उल्ला खान था जो कि ब्रिटिश जुनियर टैटल भी जीत के आए थे फर्स टाइम पाकिस्तान की हिस्ट्री में आफ्टर जान शेर के बाद तो तकरीमन गैब था मेरे ख्याल पर कोई 12-13 साल के बाद हम लोग ऐसे जीत के आए थे तो क्योंकि जब जीत के आते हो आप तो और इंटरस्ट और ज्यादा शुरू हो जाता है परफॉमस पे परफॉमस देता रहा तो और भी ज्यादा शुक होना शुरू हो गया था तो इस तरह मेरे मतलब स्कॉश की आगाज बहुत अच्छी तरीके से हो गी स्कॉश की दुनिया में मैंने देखा कि जानशिर खान जागिर खान उसके बाद फिर फरहान महबूबर आमर अतलस उसके बाद मुझे कोई तीसा नाम नज़र नहीं आता अभी जो आपने देखा तैयब अच्छा खेलता है लेकिन स्कॉश की दुनिया पर राज किया करते पाकिस्टन शाया है अगर कही स्कॉश का नाम दिया जाता तो पाकिस्तान का नाम आजाता था दुनिया के में लोग जो है वो सकॉश की वज़े से पाकिसान को जानते थे आप इसके बाद आमेर अटलस उसके बाद अब हमें उस तरह से प्लेयर्स क्यों नहीं आ रहे यह पता है यह बहुत लोगों ने मुझे से ऐसे सवाल किये भी हैं कि मतलब आपके आपके बाद मतलब जानशेर के बाद क्यों नहीं तो मैंने का जब मैं और आमेर कहल रहे थे तो अनलैकिली मैं बैन हो गया था जब मैं सिक्स्टीन पे था वर्ल नमर सिक्टीन पे था तो मेरी तक्रिवन डेट साल बैन के बाद मेरी जो है परफॉमस थी वो बिल्कुल जीरो पे आगई रैंकिंग आजके वारे जो टॉर्नमेंट्स हम लोग खेल रहें आजकल यह हमें फाइदा नहीं देती लास्ट टू तू तू तूजन सेवनटीन सिक्टीन में मैंने जो बड़े इवेंट्स जीते तो उससे मेरी रैंकिंग बहुत अच्छी हो गए थे लेकिन पिर पाकिसान पे बुर चीफ मार्शल सुहेल अमान साब थे उस टाइम तो उनसे भी हम लोगों ने काफी दफाबात कि हमारे सीनर वाइस प्रेज़ेंट जो भी शाय दल्वी साब हमारे उनसे भी बात की और अब फेडरेशन क्योंकि लड़ रही है पी एसे के साथ के पाकिसान सबसे ज्यादा यह एक इंटरनेशनली एक जेलिसी है वही बात मैं अपसे यह करना चाहर थी कौंटीनू हम इसे से करते हैं मैं यह बात कर रहे चाहरी थी कि मैं खुद इस बात की विटनेस हों कि फाकिस्तान स्कॉश के बहुत बहुत ज्यादा इवन कराता है अभी यहां इसामबाद में हुआ पिर कराची में हुआ लाहोर में हुआ और इंटरनेशनल प्लेयर्स भी हमारे पास आ रहे होते हैं लेकिन फिर यह बैन मली कहानी जो है वो समझ नहीं आती है मुझे हम लोगों को इसलिए हम लोग भी यह बात करते रहते हैं जब एजियम मिटिंग आती हैं हमारी पक उपर की प्राइज मनी थी जिसमें वर्ल बार ओं और इस वक्त जटने विए प्लेयर्स वह पाकिसान आ चुके हैं और काफी दफ़ा आ चुके हैं और पकिसान एक ऐसा मुलक है एक सेफ मुलक है अब यकिन करें जब इंट्रनेशनल प्लेयर यहां पे आथे तो इतने हुश लिए भी हमें दुक होता है कि पाकिसान में पाकिसान की प्लेरों की इज़त नहीं है बाहर हम लोग जाते हैं तो वही सेम कंट्री होती है वही सेम लोग होते हैं जो हमारी इज़त नहीं करते हैं वो सारे प्लेरों को इकुली डील करते हैं कि आपने इस होटल में रेकना है आ अपने जब तक प्नेरस की लिएर नहींगा कोई हमारें से आंनों कोई हमारें करें मात करों करें में आप दें चोटा से सरज़ारा हमारे साथ रही गा झीयेूवर्स हम बात करें फरहान मैभूब से उन से मज़े मज़ें की बात स्कॉश में वो कैसे है स्कॉश में पाकिस्तान का मुस्तक्विल कैसे फरहान पाकिस्तान के क्रिक्टर जाते हैं उनको प्रोटोकोल मिलता है स्कॉश के प्लेयर जाते हैं आपने जैसे खा कि उनको प्रोटोकोल नहीं दिया जाता क्या स्कॉश इंटरनेशनल लेवल पर भी अ अब बैक स्टेज पर आ है या वैसे ही पाकिस्तान के स्पेसिफिक प्लेयर्स को जो है वो प्रोटोकल निए जाता है नई ऐसी बात नहीं है आ सकौश को बड़ा प्रोटोकल दिया जाता है बाहर जब आप इंटरेशनले कहलते हो तो मतलब एक जब आप एक इंटरेशनलल ले कि कुईकि हमारी मेडिया भी है बिलकुल देती है लेकिन क्रिकेट के मुटा क्रिकेट की कंपेरिंग करें तो आफ बहुत कम है मुझसे का कर एक पहले भी यह सवाल किया गया था एक दफा के क्रिकेट को बहुत वो करें आप लोगों कुछ करने मैंने का देखे अब 20 क्रोड आवाम में 20 करोड आवाम तो क्रिकट नहीं खेल सकती। जहरी बात है हर बंदे का एक परसनल डिसीजन होता है, एक परसनल लव आफ स्पोर्स होता है कि मैंने यह वाली स्पोर्स खेलनी है, अब कोई डॉक्टर बनना चाहेगा, कोई फाइलेट बनना चाहेगा, कोई होकी का प्लेयर बनना चाहेगा, कोई स्कॉष का, कोई टैनिस का, तो अब जहरी तो नहीं है कि 20 करोड आवाम सिर्फ क्रिकट ही खेलें, और पर तो पाकिसान में सिर्फ ग्राउंड ही ग्राउंड होंगे, तो हर प्लेयर का पाकिसान में एक रिस्पेक्ट होनी चाहिए, क्योंकि ह हम लोग कर रहे हैं, पाकिसान की रिप्रेजेंटिंग कर रहे हैं, पाकिसान का नाम आ रहा है, तो हमें चाहिए कि हर स्पोर्स को एक लेवल पर लेके चले, क्योंकि अगर क्रिकट वाला पाकिसान का नाम कर रहा है, तो स्कॉष प्लेयर भी पाकिसान का नाम कर रहा है, सवारे पास किसी के पास पी नहीं है अगर पाकिसान में वर्ल्ड स्कॉश की अगर काउंटिंग करे तो पाकिसान निमसी पारा रहा था उस्टेलिया नमबर टू पाराता सिर्फ स्कॉश की वज़umuz है personally क्योंकि वो मेरा sports है, हमारे पाकिसान का sports है. मैं कभी भी किसी game को target नहीं करता लेकिन यह हमारा भी personal हाख है कि हमें भी support किया जाए ताकि हमें सबसे पहले तो मुल्क के अंदर respect देना शूरू कर दे पिर बाहर देखेंगे. जब मुल्क के अंदर एक respect मिलना शुरू हो जाती है तो हम लोग performance देना शुरू कर देंगे हम लोगों के दिल बढ़े हो जाएंगे लिब आपके अपने मुलक में आपको respect नहीं दिये जा रही है मतलब आप एक player है टॉप में मैं खेल रहा हूं और मैं still struggling कर रहा हूं और फिर भी मुलक का नाम कर रहा हूं तो यह हमारे लिए एक अनलेकी बात है कि मैं अपसे आपसे मुलक से मेरा इतना प्यार है कि मैं खुछ से भी मतलब सारे चीज़े negative छोड़ कि मैं अपने मुलक की तरफ positive सोचता हूं कि मैं अपने मुलक के लिए वो करूँ ऐसे बहुत से लोग हैं जो support करना चाहते हैं लेकिन सिर्फ क्रिकट को देखें अगर IPL हो रही है तो करोडों में उनकी टीमें खरीते जा रहे हैं करोडों में उनकी players खरीते जा रहे हैं तो स्कॉश की भी ऐसे कोई लीक कराएं ऐसे बहुत से लोग हैं स्कॉश के इतना बड़ा लीक भी नहीं है क्या होगा बाइर से कुछ players आ जाएंगे 10-12 players होगे पाकिसान के 10-12 players हो जाएंगे एक event होगा जे जानगीर खान आरो जांचेर Khaan के ते देखते हैं कि वर्ड्चेंपियन ते आप एशेंट गोन सकते हैं आप को मीयोप तो समय पाकिसर पैर जावा जाता है बिल्कुल जी एशिन चेंपिन बनना इतना असान बात नी है क्योंकि मैं सिक्स टाइम जी चुका हूँ छे दफ अपने मुल्क के प्रेप्रेजेंटिंग कर चुका हूँ उसमें तो उसके लिए पूरी मतब कॉन्फिडेंस के साथ मैं खिलता हूँ और मेरी मतब अलहमदुल् कि मैं ट्रेनिंग करूँ तो मैं एशिन चेंपिनशिप जीत की दिखा सकता हूँ और आमतुल्ला पाकसान के लिए वी क्योंकि लास्ट टेम जो कि मैं नहीं गया था मुझे पाबंदी थी तो हमारी टीम जो है सिल्वर मेडल जीत के आ आगई थी सपोर्ट, सपोनसेशिप, एक प्लेइर जो सिंगल भी सपोनसर होता है तो वो कम सकम अपने माइंड से इतना रिलैक्स कहلता है कि चलो अगर federation किसी और player को support करे तो मुझे मेरे पास sponsors ऐसे है कि मुझे वो support करेगी क्योंकि साल में 12 tournament खिलने पड़ते हैं internationally तो एशिन championship में जब हम लोग जाते हैं तो वहाँ पे आप देखे ना almost 30 plus countries आती है कि पूरा Asia उसके अंदर आ रहा होता है अब आप हमारे पड़ोसी मुलक में देखा जाए तो उनकी जो players है इस वाक सौरफ गोशाल और दिपिका है और जोशना चिनापा है उनके sponsorship देखे और compare करें हमारे sponsorship जो कि हम लोग six time मैं सिर्फ single Asian champion हूँ बाकी तो आप देखें कितने लातादाज जीते होंगे तो मैं जब उनको साथ अपने आपको compare कर तो मुझे ऐसे लगता है कि मैं सिर्फ ऐसे लगता है कि मैं एक beginner और वो professional है मुझे परोसियों की बात चल रही है फरहान हम इसके पूर भी discuss करेंगे कि परोसियों ने आपको fixing की offer भी की की के 2014 में जब एशियन championship हो रही थी वहां पर आपको fixing की offer की गई उनको कुछ पैसों वगारा की ले इनकी offer उसमें बात एक बड़ी important जो आपने की वह ये थी के आव इंडियन जो official से match officials थे उनकी जानब से bookies बनके आपको की की कही थी इस हवाले से शेयर करें कि हम पहले से सुनते आरें कि क्रिकिट में match fixing होती है स्कॉश में match fixing या इस तरह किसे चीज जो है पहली दफ़ा सामने आ रही थी फून करके तो नहीं बोला था ये 2016 की बात है ताइवान में अशन चेपिंशिफ थी तो मैं बाइर वामिग अप कर तो मैच से पहले तो अचानक एक बंदा आया तो क्योंकि स्कॉश में ऐसे कभी फ्यूचर में नहीं हुआ तो वो सर्डेंली मुझे कहता के मुझे कहता कि मुझे कहता है और यू फरहान में पूब मैंने का ये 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 वैरी-एली बात हो कि तो जहरी बात माइन करूंगा तो उसने मझे बना के गर आप कल मैच ऑंडिया के साथ मेने कहाम मेरा मैं हमारा मैच से में फाम Aletta मारा कहते कर आप छोड़ देतें और इंडिया फान में चली जाती आग्लि को मैं पैसे दे दोंगा तो पहले तो मैं बह बुचर तवा हो जाएगा, जाहरी बात है, उपर से पर मेरा मुलक है, उपर से मैंने क्रिकेट के इतनिन वो सुने थे तो मैंने कगा, मैं तो गया, तो मैं आप य Хорошо करें मुझे पसीने आना शुरू अज़ए मैंने का है आप आप क्या क्या काउंट में मैं 2 करोड रौपाई डालू तो आप क्या करेंगेband करेंगे मैंने करेंगे मैंने का नी मैं बिल्कुलแक्सेप्ट निह करूँगाूँ मैंने क्वा चुश leaking दो करोड रुपए मेरे मुलक के लिए तो बहुत कम है अगर आप 2 अरब रुपए वे दे तब भी शायद मैं अपने मुलक का सोधा ना करूं आपके साथ तो मैंने का प्लीज आप जा सकते हैं मेरा मैच है मैंने फोकस करना है तो फिर मुझे बोल रहा था कि आप वो करें तो से पूछना चाहिए थी कि आप लोगों जब आपने ये बात बताई, मीडिया को बताई तो लोगों का रिस्पॉंस चूंकि मैंने पड़ा उसमें ये था कि वो पबिलिसिटी स्टेंट है उनगी तरव से वो पबिलिसिटी लेना चाहरे मैं यही सवाल आप से करना चाहिए थी कि रिस्पोंस लोगों का नेगिटिव जादा था या पॉजिटिव जादा था अब जहरी बात है कुछ लोगों का पॉजिटिव भी था कुछ लोगों का नेगिटिव भी था नेगिटिव वाले जहरी बात है वो यह नहीं देख रहे थे कि इसने अपनी मुल्क की दिफा पाकिसान की भी बदनामी हो जाती ओपर से हमारी फेडरेशन की भी बदनामी तो एक बदनामी से वो दो करोर रुपए का कमपेर करो तो कुछ भी नहीं है क्योंकि मैंने नेगेटिव वाले जो लोग जितने भी थे मैंने उनको यही बोला कि भाई मैं उस टेम अगर करना चाहता तो मैं तूरू आउड आके वहां पर हम लोग जीत गे थे तो मैं एरपोर्ट भी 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 बोल सकता था लेकिन यह मैंने एक मैसेज तोर पर अपनी मीड गुक्त है और यह चोटी सी बात थी प्रहान थोड़ा शौट करते हैं फ़ेटान स्कॉश काष्जरेशन आपको सपोर्ट भी करते हैं है सहाब ने आपनी तरह से प्रूरी कोशिश करते सपोर्ट करने की गुवर्मेंट की तरह से आप लोगों को कैसी सपोर्ट मिल रही है यह किस तरह की जो सपोर्ट है वो आपक्षैक्ट कर रहे हैं ön हमें सपॉर्ट कर रहे हैं इसके बहुछ लादादात प्लेर हैं बहुत ज्यादा काउंटिंग में तो फिर्टरेशन के पास एक तो सबसे पहले है कि उसको जो फंड मिलता है वो इतना ज्यादा नहीं मिलता गौर्मेंट की तरफ से अला कि फेडरेशन ने हमारी काफी दफ़ा उनको बहला है कि हमारी फंड बढ़ाया दिये जाए मतलब बढ़ाया देंगे तो अभी आपको इंटरनेशनली वो क्यूंकि अभी देखे ब्रिडिश सकते कम असकम उनको एक इंडिविजली सपोर्ट एक इंडिविजली स्पॉंसर चाहिए होता है कि पाकिसान में बहुत से स्पॉंसर ऐसे बहुत से फ्रंचाइज कंपनीज है जो कि अगर एक दो प्लेरों को पांच प्लेरों को सपोर्ट भी कर दें तो उनको कुछ भी नही प्लेयर को इंडिविजिली बिस्पांसर करना शुरू कर दे तो वह जो है वह सिर्फ स्कॉश के लिए अच्छा होगा बलकि हमारे जो प्लेयर से और नए प्लेयर आएंगे और बहुत शुक्रिया फरहान आपने मुझे शो में ज्वाइन किया यह था आज कर प्रोग्राम अगले साल तब तक के लिए मुझे दीजिये इजाज़त अलहाफिज